पहारास्ट्र के धुले में उत्तर प्रदेश के मुखे मंत्री योगी आदतनाथ जनसभा को संबोधत कर रहे हैं आपको सीधी लिए चलते हैं जन्म कारावास की सजास सही ऐसे बीर सावर कर किस पावन धरा को नमन करता हूँ स्वतंद्र भारत में हिंदुत्व की धोजा पताका को सदेव जीवन्त रखने वाले सरदेव बाला सहब ठाकरे को ही मैं नमन करता हूँ बैन और भाईयो मैं जब यहां पर आता हो यहां के बारे में सुनता हो मुझे बहुत आस्तर होता है कि छत्रपती सिवाजी महराज की पावं धरा में जब इस देश में मुगलो का पंग था उनका प्रचुस्व था उस काल खंड में चत्रपती सिवाजी महराज ने हिंद भी सुराज की अस्थापना की थी उस काल खंड में जब औरंग जेब हिंदों पर जजिया कर लगा रहा था और जो कर नहीं दे सकता था उसका जवरन मतांतन करा रहा था उस काल खंड में औरंग जेब के दंब को चकना चूर करके चत्रपती सिवाजी महराज ने हिंद्वी स्वराज का जंडा बुलंद करने का काम किया था और हिंदुस्तान के माथे को गर्ब के साथ उपर उठाने का कारे किया था लेकिन मुझे आस्तर होता है मैं आस्तर होता है मुझे इस बात को लेकर के मैंने सुना कि कॉंग्रेस के प्रदेश के अध्यक से यहां आये थे और अपने संसकारों के अनुरूप कह रहे थे कि राम कॉंग्रेस की सरकार आएगी तो राम मंदिर को दुलवाएगी अरे यूपी की जंता तुम्हे उस लायकी नहीं छोड़ेगी कि अयोध्या पहुच भी पाऊगे अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण भारत की 140 करोड़ लोगों की भावना का प्रतीक है भारत के अंदर जब हमारा महाराष्ट देश के अंदर के सभी लोग मिलकर के मोदी जी के नित्रतों में अपने वोड की कीमत को समझे हैं और मोदी जी का सशी नित्रत्वा उन लोगों ने स्विकार करके मोदी जी को भारत का प्रधान मंतरी बनाया तब कॉंग्रेस के कलंग को समाप्त करते वे मोधी जी ने अयोध्या में राम मंद्र के निर्माण का मार्ग प्रसस्त किया है और आज तो आयोध्या में रामलला बिराजमान हो गए है मैं तो आयोध्या से ही आया हूँ कली मैं योध्या था मुझे जब भी मौका मिलता है मैं योध्या जाता हूँ वैन और भाईयों ये भारत वासियों के लिए इससे बड़ी गौरव की बात क्या हो सकतेगी 500 वर्सों कंतजार आज भारत के अंदर समाप्त हुआ योग्ध्या में राम लला फिर से अपनी जनम भुम्य में बिराजमान हो गए राम मंदिर का भप्य निर्माड हो गया है जो लोग पहले कहते थे एक कांग्रेस के लोग ही क खून की नदियां बेह जाएंगी भारत पे हमला हो जाएगा इन लोगों को पताई नहीं कि नया भारत है यह नया भारत है बोलता नहीं है करके दिखाता है छेड़ता नहीं है लेकर अगर कोई छेड़ता है तो छोड़ता भी नहीं है हमारा संकल्प था कि राम लला हम आएंगे मंदिर वही महाराष्ट से हजारों की संख्या में कारसेवक आये थे अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए और मैं तो देख रहा था अपने राज्य सभा के हमारे मानिय सांसत सी अजीद जी ये तो चाद समर 1992 को भी वहीं थे अयोध्या में ही थे आज उनसे मुलाकात हो रही है मैंने उनको बोला मैंने का कुछ सकल जान पैचान लगती है आपकी तब उन्होंने कहा मैं भी 6 दिसंबर को युध्या में ही था बैन और भाईयों यह जो लोग कह रहे हैं न कि कॉंग्रेस की सरकार आएगी तो राम मंदिर को दुलवाएंगे राम लला इनको इस लायकी नहीं छोड़ेंगे कि इनकी सरकार आए वो नौबती नहीं आने वाली है चार चर्णों के चुनाव संपन हो गए पांचवे चर्ण में आपको मत्दान करना है बैन और भाईयों और मैं भी कह सकता हूं पुरिदेश के अंदर जो नारा गुंजरा है एक ही स्वर है एक ही स्वर है और हर और से एक ही नारा गुंजरा है और वा है कि फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार और अब की बार